की जाए महाराष्रेश्ट पब्लीक विलकम तो दे लाजस आफ यथार्थ्माहराष्ट्रा 2.0 साग्रायन जा स्वागत है सबका यहां पे स्वागत है आज यहां पे डिसकस करने वाले SST में जोग्रेफिका एक इंपोर्डन चाप्टर तो ये पहला चाप्टर आपने तो भगना राहोत लक्षाद ग्या सग्रयास माराथी माध्यमातिल आपने स्वी माध्यमातिल सर्व मुलांसी तो स्वागत है कारण यथार्थ महाराचो टूपांट ओ मदे अपन काई घंडारे तो आज आपन सोशल साइंस माध्यमातिल तुमसे वेगड़ पुस्त काई भूगलाचा तो भूगलाचा आपने एक पहला धरीते सुरू करतो है तो धड़ाचा नाव है वितरनाचे नकाशे ओके मंजे जाले मंजे आपन उनुकी खनीचा कुट-कुट पसलीली आहे तो आपन उनुत पाउस पुट जासता पड़तो है उन कुट जासता आसना रहे को लोकसंग्या कुट जासता कुठ कमी आसना रहे या आशाड वेगड़ प्रकार चे जेका ए गोश्टी जवा आपन एकाद्या नकाश हे बारती दाखा हूतो जासता अपन विविदा प्धति यूज करतो विविदा मैप सब्सट प्रकार पाढ़ लेला है ता आज बखुया कि विविदा गोश्टी दाखा हूताना एकादया गोश्टी सा वितरन करताना कोण-कौण या प्रकार चे नकाश आपन here whenever we want to show something in the map let it be you know maybe the population maybe temperature maybe we can say here the minerals maybe we can say there will be a lot of flora and fauna means you know vegetation and wildlife as well so we are using different kinds of maps to show the distribution of different things okay so let's try to understand here how we are going to use this map and what are the different kinds of maps are here so welcome all of you but before starting this session I request everyone you know you know that you have to be with your textbook and notebook and dictionary to sit here because it is very important, let's not take this problem because it has been asked a lot of questions so I want to hear all of you that the preparation is very important. The second one is that when we are not doing one thing, we are going to do the same thing we are going to do the same thing, we are going to do the same thing. What is it? Also still, before you want to know the difficulty of doing one thing, we must do a Gusti Buc one thing which one of your critics the day's day and notice to me there is a Stelle in the book to the list of content. The guy who incapable of edit sale of compare rights taught us and his features are a list of videos. So what are your emotions for you? What kinds of ideas will find Regal, करता ना टी का कर रहा है लहाई चिय तुम्चा पुस्थ तक अमा दे गटिंग सो चलो स्टार्ट करते हैं आज का चाप्टर काफी इंटरेसिन दरीके से and we'll go and discuss क्या के डिस्कस करने वाले आज आज हम डिस्कस करेंगे dot method chlorophylle method method isoplete method and geographical field visit means आपना असकाय करना रहा है आपन बगने तिमब पाधत्मजी निमख़ क्या दा ऑगोलिक शेट्राभट में नइमिकर काई समय घंडी पंध्यमिकर कानी अगुल है और अपने हैं पर आप नहीं कर आ रहा हो तो लेटS टाह्त श्यर्नी विदाश का टाइम विल्कों डिसक्षों मेनिम और तीक्सटी अवर यह तो लक्षद घ्यां तुम्चा टेक्स्बुक मदले स्काही पारगर्प में तक हितलेला है तो के अनि है काही थे थांगते लक्ष्यात क्या कि हुब इंपोर्टन गोष्ट है सो विल कोईंड अंडर्स्टेंड है इन इच और एवरी इंपोर्टन सो तुम्हील मागेल यत्र मदे काहा पाई पाईला परिशर अभ्यास पाईला ओके आता यह आ अपनलुका लेक्ष्या सुरुप असनार यह क्लाज अपन अग्रण त्या क्लास सुरुप कसा आसनार पहिलां दा मी मराथी मीडियम से explain करेल मराथी मदे पुरुना पने जे तन्से वासुन तरना दाकवेल प्रत्यक संकल पने तरना explain करेल and then you know I am going to turn with the English language अपन मांक्त दढ़ा केला त्या प्रकार आपने शुरू करना तो के English mediums आपन प्रकावे तरना रहा है getting all so let's start here talk about तुम्ही माघेल यत्र मदे पाहिला असल की जिल्हा असल राज्या असल देशन नकाश असल यहाँ आपन अलड़ी के लिए राइट ना तो नकाशन उधेशन हो तक आते है क्या आपने ला करते के ठीकार निंपक उठाँ कोनत दिशला टे वसलिला है कोल्या त topping उत्माल तुम्ही आ रहा है क्विशिश्य उत्माल त्यार क्याटा Óसल है यह घंड़ है आता सम्झा करने आता आपन महनू की उद्धेश आत्पंग नकाशी ताला महांतात काही विशिष्टा उद्धेश अन ते नकाशा पन त्यार करतो है आपन महनू आद की तुम्हाला दाखवायचा है त्या चामादे किती पाउस पड़ो त्या भागा मदे तापमान आसते तुमाला अहला प्रभावा परऊस अनकाशय तुमाली तुमाली करता है जासते ही तुमाली नर्यदियाचा से त्यों के सपत्वस प्रभाव दर पकमी त्यारा महतनते काई करते होते है अपिले करल स्हकाता है कि या या जिल्हाइचा महराश्याचया पच्च्त भागा मदे जासते प्वास्पड़तो महराश्या खाला ऐकड़ी 1 तो सी फटोड़ास सब पवास्पड़तो पफ़ास्फड़ असथ दburn नंबर्स तुम्हाला महीत असना अवश्यक आए कि किती पाउस बढ़ते हैं किती नाई बढ़ते हैं ते भास तुम्हीं काई कुर सकता है त्या प्रकाची रंगजटा असल त्या प्रकाची विधा नकाशे असल त्या प्रकाची टिंब पद्ध असल तुम्हीं ते यूस कु लेकिन तो इंपड़न वाली बात यहां पर हो जाती है the main aim of the map होता क्या है अगर main aim की बात अगर हमें करते है तो वो होता है कि location दिखाना है ना कि location को दिखाना यह main aim होता है हर किसी map का लेकिन if we talk about कि अगर आपको और भी कुछ different चीज़े दिखानी है map में कुछ special themes अगर उसमें आपको दिखानी है तो उस theme वाले map को हम कहते thematic maps अब यह thematic map में हम क्या दिखाते है thematic map में आप दिखा सकते हो कि किस तरह का distribution of temperature वहां पे rainfall कहां कहां पे किस तरह के से हो रहा है कहां पे जादा कहां पे कम हो रहा है population मतलब लोग कहां पे जादा रह रह रहा है कि इस region में जादा population है यह आपको thematic map के आधर से पता चलता है okay so now you need to understand here कि these maps are very useful to explain कि कहां पे कितनी बारिश हो रही है और कहां पे कितनी कम बारिश हो रही है कहां पे जादा animals है कहां पे कम animals है कहां पे लोग जादा रह रह रहे हैं कहां पे कम रह रहे हैं तो यह आपको study करनी के लिए काफी फाइदेशी जहां पे होता है and these maps are very useful to explain कि वो distribution किस तरह से हो रहा है अब देखो ऐसे जो map से इसमें different different patterns हम use करते कभी हम dot method यूज करेंगे कभी also plate method यूज करेंगे कभी color plate method यूज करेंगे तो different kind of methods है वो हम आज देखने वाले कि क्या क्या methods वापे होती है so you know यह distribution काफी आसान हो जाता है and you know distribution can be shown in the three following ways on a map अब यह कौन-कौन से ways है पहले बात करते हैं कि हम यहां पे इनो यह वाला क्या है यहां मारतिम मते कावना टिंब पदत कावनता तिंब पदत मज़ें तुम्ही लोकसंके आकू शक्ता कि कोण त्या भाग मते लोकसंके जासती तुम्हाला जासता तिंब बगल मेंदे getting on okay जहां भी population जादा है तुम्हाला काई लोकसंके जासता बगल मेंदे क्षेत्र गणी ओके क्षेत्रान उसर तुम्हाला काई कराचे तुम्हाला काई कराचे तुम्हाला काई कराचे तुम्हाला लोकसंके तुम्हाला काई कराचे रंग दाखवाचे तुम्हाला काई रंग दाखवाचे तुम्हाला काई रंग दाखवाचे तुम्हाला क्षेत नाओ रीजन grabbed araw पूरूंपठेका अफा प्रकार चाी अविटर्ना अंधे तो महझे या पूरुण रीजन के या पूरुना गौल पत्या मधे चाए है यह अपन दुम्हाई पाउस माणासे सब धिया यहला है अपन गणय ऐगी आशा मंतूल्ण heart University from here we are using ृ. dot method what is here dot method okay so यहां पर होता क्या है कि जिस एरिया में ज्यादा population वहां पर हम ज्यादा dots use करते है getting all okay और वो dot का size भी बढ़ जाता है we are going to discuss that one as well next पहला होता है coropleth okay coropleth काफी important ही होता है आप यहां पर काफी differentries दिखा सकते हो okay then we talk about isopleth okay तो isopleth दी काफी important map बन जाता है we are going to understand each and everything about the isopleth as well इसमें होता क्या है समझे का यहां पर आपको दिखाना है कि यहां पर जादा बारिश होती है तो आपने देखा जादा बारिश होती है तो इस पूरे रिजर में वही बारिश होती है same kind of आपने बारिश टोड़ा आगेचले के और अपने लेयर यहां पे खिछ ली और थोड़ा आगे चले और यहां पे क्या सकते होगे sound आपने बारिश ऒर लेयर आगे चले looking to understanding the details नाता काहे इयद टिमब पद्धतर तिमब टिमबग 선생शत गदीफ अपन पधिव पपर तो तोड़ सुधा भगवय दऴधिंटल अपतल September अलेनल प्रशांट मुमुल्य करने काधि अपनार्च प्रश्ज्ज मेनला나rike बंग ती तापमनाची आसल लोकसंक्य ची आसल ती परजन न अची आसल ओके त्या आधर आपन काया करतो तो टिम्भव पध्धदीसा नकाशा तीथे यूज करतो ओके आद लक्षा गया रहे परदेशा मधे पाउस किती पड़तो एख अध्या प्रदेशा मधे किती ऊन आहे किती टेंपरेचर बाडते है एखाद हाब प्रदेशा में चिती योग रवाकता है हे ता महांत्य आधर आपनदाखावु शकता है लक्षाद क्या किस आता समझा एखाद हैखाद प्रदेशा में जास्ते लोक संकी tweeting तुम्हें जास्ते टिंब-दाखावु师 शकता है तो शास तरेने नाकश में तुम्हाला वित्तरण दाकोल जाते है जास्त लोग संके आसेल, जास्त तुम्हाइच तुम्हा तुम्हा तुम्हाला वित्तरं धाकोल जातें आशाप्रका टिम्बाचा साइज वरून तुम्ही तितलाचे वितरन आहेदे धाकूँ शकता क्योंती संख्या तुम्ही दाकूँ शकता तो त्यासाटी प्रतिशाचेल घटकांचा सांकी के महाईदे तुम्हाला अबेलेबल पाईजे कमीट कमी क्यों आशासी जास्त जेकां मुल्या है तुम्ही तो विचारमादे घञाए खीऊफ़ा यान है जेपन घेतो क्यों तर्फ हरा टे कितला अनिकनल अनिकशत का था इन्चता हेए तो प्रतिक ओपविभाह आतिलिम आप प्रशाश कीता आप达रा कि काई आता ना पुनने जिल्ला आतिलिम अहिलनगर आतिलिमिनलों नन्हीं नन केdar रर्तिक पुण्यड़अगुश सपस्प lets नuff tweets color प्रवा वा ओवा लागता था औहाए थों तुम जेढ़ा धिमबे से सदेवाण थो परह थेवत है कहा मतMK कही ँट दो विचाराद घ्यून तुम्हाला टिम्ब देना कुप महत्वाचे समझा एकादे करने डोंगर कुप जासें तुम्ही एक लाख वाल टिम्ब ना दाखू शकत करने डोंगरा ओड़ती ओड़ी लोकर रहात नाइच ठीको ब्लोजिक वहले उठ्यामा जाँचे वितरन सो तुम्हाल टिम्ब दाखू शकता ने समुधर मुद्धे लोकर नाइच तो लोकसंका चे वितरन दाख होता ना ग्रामीन लोकसंख्या टिम्ब द्वारे तर नागरी लोकसंख्या दर्शला गोलाचा तुम्हाल अभीक उ तुम्हाला एक दोन आशे बारी बारी टिम्ब तो अखन फाइदा है का तो एकच मोठा टिम्ब यहते का तयार का रहाएचा मंजे का इतरी लोग संक्या एक लाख तुम्हाला से डारिकली महनता है तो ओके तो इथा का है तो जो घटक प्रदेशा में मुक्तपने विखुर ल ओके शहरा चे ठीका नहीं ओके जिल्ले चे ठीका नहीं आला तया ठीका वहन ऀमागतः मोठा गोल का तो वी सेसार ऑफेुद्फा Гोल पनींो चुटी कॉन्पिंडी कॉटी संख्या गोल मंचे में गूब mês झुटी संख्या गोल थी अखुप ओक उरीसे संख्या कुhr संख् okay you need statistical data to prepare this kind of map idea okay अगर आपके पास statistics available नहीं है कि वहाँ पे कितनी बारिश होती है कितनी कम होती है कितनी जादा होती है कितने लोग वहाँ पे रहते हैं then you cannot make this kind of map idea okay now look at here so अगर आपको dot map आपके प्रिपेर करना है तो only data gathered through counting is used जो counting करके जो data आपको मिला है वही आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हो it's really important thing now the way okay the way variable is distributed throughout the region जिस तरह से जो भी कोई चीज है जिसके बारे में हम आपके map बना रहे समझो कोई आपकी population है या फिर आपका temperature है या फिर बात करेंगे है वहाँ पे कितने you know kind of vegetation ज्यादा है कितनी हर्याली ज्यादा है उसके ऊपर यह काफी important होता है कि कितने dots हम आपके show करेंगे कुस particular map के उपर अगर ज्यादा quantity में है population तो हम ज्यादा dots उस करेंगे या फिर हम एक बड़ा dot बना लेंगे okay now look at it for example population आपका region की होती है तो distribution population of the region distribution of the cattle कितने है यह भी काफी you know decide करता है कि हम किस तरह से dot method यूज करेंगे अब जानते हैं कि अगर में population दिखा नहीं है अगर हम एक क्टल पॉपुलेशन दिखा नहीं है तो हम किस तरह से करेंगे तो show distribution through the dot method the value of a dot has to be determined आपको जो एक छोटा सो dot है उस dot की value आपको आपको क्या करने है fix करनी है मतलब एक छोटा dot मतलब कितनी population 1000 population यह fix कर ली अब उसके बाद 2 dot हो गए भाई 2000 population तो जहांबे भी वो गाव है तो आपको आपको 2000 है तो वहापे आपको दो dot देने है यह मैंने example बते दें ऐसा जो method यह फिर value जो है एक dot को बदल भी सकती है okay so to do that the lowest and the highest values given variable in the region are taken into consideration so accordingly होता क्या है जो number of dots हम फिर वहाँ पे decide करते कितने dots वहाँ पे देने है जो value हमारे पास आएगी समझो एक region की एक city है उस city की population समझो कितनी है पांच लागे तो पांच लाग के लिए आप वहाँ पे पास्टो डॉट्ट क्रेट नहीं कर सकते ना मुश्किल है नहीं हो सकता इसके लिए आप एक बड़ा डॉट्ट वहाँ पे क्रेट कर लोगे जिसे हम क्या कहेंगे सर्कल कर लोगे तो डॉट्ट अट्रमाइडर अल्सो वी नीट तू कंसिड़र कि साइज दॉट्ट क्या र लेकिन एक बात ध्यान में रखने हैं जब भी हम कोई इस परकार का मैप बनते हैं कुछ प्रिकॉशन्स हमें ध्यान में रखने क्या द्यान में रखने कि size of the dot है वो uniform होनी चाहिए वो सेम ही होनी चाहिए यह वहली बात काफी important है getting all okay उसके बाद जो distribution of physiography मतलब पेड़ब व वह प्लेसं करना तो फिर आपने एक एक लाख वाला जो डोट है प्लेस्ट में एक्विशुन नहीं होगे लोजीक खने करना डिखान में तो गाओं में क्या होता सो याच यू करोगे लेकिन अगर आपको Strong पॉपुलिशन दिखानी है तो आप यह उसकरोगे आप सरकल वहां पर यूज़ करोगे यह वाली बात धन रखिएगा आप टेंप्रेचर के लिए या फिर आप हम कहेंगे बारिष के लिए जैसे बात करते रहें के लिए आप यह मिथा नहीं उसक्ते वहांपे काम नहीं आएगी यह क्योंकि पूरे रीजन में क्या पूरी बार्श उसक्ति. आप वहांपे एक लाग एक लाग थुड़ी तो नकष्य में अपन काय दाखवले अपन टिंब पध्धिशा इथक आयके ले उपयों के लेला आहे टिंब पधिशा वितरन दाखवना नकष्य वाचन आपन कराईचे तो अमरवधी जहर ची लोकसां किती आहे अमरवधी जो टाउन है उसकी पॉपलेशन कितनी है नेम दे प्लेस हैं पॉपलेशन आफ वन लाग अन दे माप कौनसा प्लेस है जहां पर वन लाग पॉपलेशन है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि अमरवधी में यहां पर यह सबसे बड़ा डॉट यूज किया गया है और वो डॉट क्या आडिटिफाइए यहां पर करता है वो डॉट आपको दिखाता है कि यह पांच लाग वाला जो डॉट है हमने यहां पर यूज किया अमरवधी में कौनसा वाला पांच लाग वाला डॉट उके चलो 5,000,000 वाला है ना क्या है पप्पुशन आपर गतीची की पांच लाग है ना अगर हम दो लाग है पर देखते दो लाग कोई हैं यह क्या चाइज दो लाग कोई है नहीं है लेकिन डिरिकली एक लाग वाला एक लाग वाला अचलपूर परचे सदरवाला अंजन गाव सुर्जी अनि वरूड कर ला अच्छा प्रकारे गटिंग ओल सिंपल कर ला मजे अम्रावती शहराची लोक्सन क्या कीती तुम्हाल दीस्तिया बड्डिकुल में आप औरूण पात्स लाक अपन मोठा गोल भी यूजकाल कीदी कमी-कमी-कमी-date-to-date-date पंच तुमीया रवधे गला इथे इथे वगया ही थे इता डॉट्स कीती होकता एक दोन तीन चार पाथ सहा साथ आट नव दहा अकरा बारा तेरा चाओधा अता चाओधा एक डॉट्स माजी कीतू दहाजार ओके सो वन इस इक्वल टू 10,000 असेल अनि या जर आपन 14 नहीं थेक आए केला केला ते कीती हिल एक लाग 14,000 लोग संग को नाची यह तालू काची एक लाग चाड़ीस हाजर लोग संग यह तालू काची केटिंगला ता आश्य प्रकरें यह आपन हम डिसेट कूर सатели होटे डॉट्स कट्लूलेट कना olla है कि नहीं करना हम नाओ लुट्स आट ह глंँ हमिगा दूट काफी इंपोर्टन तरीके से आगर हम देखते हैं यहां पर चलो तो 50 lakh population जो वो कहां पर है वो अम्रावधी की है है ना जो अगर 2 lakh की बाद करें 2 lakh वाला कोई है का यहां पर 2 lakh वाला कोई नहीं है शायद तो यहां पर 1 lakh वाला आपका बन जाता है एक लाक वाला यह ओके अचलपूर देन 50,000 का यह बन जाता है और 50,000 का अंजन गाव सुरुजी बन जाता है इस तरीके से आप इससे क्या कर सकते हो क्या कर सकते हो कि कौन से रिजन में कितनी पॉपुलेटिन है लोगी बात है ना तो मतलब डॉट गिनने की जरूर्वी दे क्या अगर यहां पर 50 लाट इस इक वाले क्या है कि थावजंब पॉपुलेश्न है तो इतने डॉट यहां पर निकालने के लिए कितना टाइम लगे 10,000,000 population आपको आपको आपके मिलती है एडिगों, 10,000,000 काहाँ पे? इस रिजन में है ना? इंडेसिंगी नहीं? next now we are going to understand the coroplete तो मंझे एक शेत्रगणी नाकाशा अथा शेत्रगणी नाकाशा पदस मंझे निमकी का यास्ते? चलो, जरा बगुया है यास्त, तो या नाकाशान मदे भोगोलिक घटकांची आकड़े वरी, आता आकड़े वरी प्रत्यक मदे इंपोर्टे ना? भोगोलिक घटकांची आकड़े वरी ही खुप इंपोर्टेंट माजे महत्वाची आहे प्रत्यक नाकाशा मदे आकडे वारी श्यवा तुम्ही कोणता ही वितर्न सा नकशत वितर्न मंजे काई गोष्टी त्या प्रतिकुलर श्यत्रा मदे अपनोविखूर लेले आहेत क्यों त्या नकशत मदे आहेत अथा गोष्टी किती जुरुपात आए था तुम्हाल आकडे वरी लागने तो कर लाइकतो ओके इत तरी प्रक्रियेतूर तुम्हा ला ती महादी आके अवेलेबल होते और ती मंहादी तुम्हा तरी वह स्थाली दょgeb स्था चाहरा है no प्रदेशा चा प्रत्यक उपवभागा साथी आता अमर आउती बगूत कि आपन मनुद की अईला नगर आसे इता प्रत्यक तालू के आचा क्या प्रत्यक धक्षिन उत्तर पूर्वजे काई भागा है तो प्रत्यक भागा में ते कसा कसा वितरन आ है अपन दाकूश अकता है कर्का में अगर ज़्याख फूर्वसे चल्ड़करे की काई त्यों कई की स्यपत्यक प्रत्यक वन्हें करें ब्रते गडन्मच्रा नंग रंगर मतें आतो प्रकार्छाजिवें텀 हो ल है। आपने शेवट चाहा यह थे मुल्या खुब कमी असेल संक्या कुब कमी असेल आचे टिकन अपने ती यूस करते तो ट्यान अंतर यह आपर ताना वाड़ थ्या मुल्या प्रमाने रंग गड़ जोतो ओके लक्षाद घ्या आनि ते मुल्या गड़ नुसार नाकाशावर्ती का आपको मिलेगा डेटा उसे आपको मिलेगा नंबर्स और उस नंबर से आपको पत्च लगे किस तरह का कलर यूस कर सकते हो इस में होता क्या है only one value is given to one sub-admitry unit मतलब देखो हम पूरे district को अगरा थोड़ा सा करते हैं so smallest and largest values आपको डेटा में दी जाती है ओके और वह आपको कंसिडर करना है देखो अब एक पूरा यहां पर आपको मैप देयाता है तो उसमें five to seven classes मतलब categories आप आपे create करते हो okay वह आपने आपे create कर ली हां मतलब बहुत ज्यादा बारिश थोड़ी कम बारिश थोड़ी कम बारिश थोड़ी कम बारिश थोड़ी और कम और काफी कम इस तरीके से okay so you know each class is assigned to tint the same color okay आपको आपे same color करना है लेकिन वह करना है थोड़ा से you know kind of color थोड़ा सा आपका क्या हो जाएगा थोड़ा सा classification यह काफी easy चीस आपे बन जाती है चल देखते है नव यहां पर अगर इधाफ आपन बगित लटा आ अमरोति में तो तुम्ही लोकसांग क्या पाए तो लोकसांग क्या जासता है तो लोकसांग क्या सतक उठ्वाय है अमरोति में यहां तो अमरोति में आपन कौन्ता color यू यूज केला हूं गेडिंगाल अचल पुरू मदे त्याना तरह पर अंजन गाओं में थोड़ा सा कमी डार्क कलर यूज केला वही तुभी बात आए एक दो नानी तीन मदे आपन कलर जाए तोड़े से यूज के लिए रही ता बाकी चों मदे बगा एकदम डार्क पहिला कलर ओके पर्स्ट शेकेंड थर्ड पोर फिफ्थ इसर वॉट यह आहे यह वीविदय प्रकारसे कलर यह तो तोड़े तो यह तुम्सा डर्क आशेल इतो घंता है लोकसंग के जी तीक ही चारशे पिक्षा जासते लोग का एका स्क्वेर क्लोमेटर में थे नहाता एक स्क्वेर क हाँ 1 km यह 1 km मदे किती लोकर हाता त्या ओरूं ठरता की त्याचा शेत्रफड़ाची घंता 1 स्क्वेयर केटर मदे किती लोकर हाताथ त्यावरूं आपलेवी लोक सेंग ची घंता इथे करते गेडेस्टौन नच फिर्वस शूरुजी नच स्यूरौ नच पर इता को हंसके न एक गार्नी ऑसी को पार्नी क No is the neighbor in progress से घंट राते न görस्ते हैं चल्द्रीबास कमिये चीधम च्छलर konnte काय आहें चीधम काया है in चठमर्मर्म्ट ऌसले ऑस्य। हां का है हां डॉंगराल भागा है getting all डॉंगराल भागा है कसा है डॉंगराल भागा है अच्छेशत नहीं है का नो भागे चिखल तरह next now, आकुरूती 1.2e निए 2 मेधे आमर जलजल तुमी का भागीत है लोग संक्या पाहली त्याट मेरे रंग चटा पन पाहली है कुछन दोल पन पाहली हो कि आकुरूती बंद वापर ले नकाश देली है या पर की एकर निए तुम्हाला का रहा है सखल वाचंग कर रहा है आनि खाले परशन उत्तर तुम्हाल देचित now, you know, we are going to understand here in English medium का जो map है वो थोटा सा आपर समझेंगे then हम जाएंगे उस particular चीज की तरह देखो इस particular map में अम्रावती में आपको यूज किया गया डार्क वाला कलर ओके तो यह one two three four five तो population अम्रावती में सबसे जादा है तो obviously we have used a dark color है तो अम्रावती में हमने डाल कर यूज किया उसके बाद हमने आचलपुर में यूज किया फिर अंजनगाव सूर्जी फिर धर्नी में हमने यूज किया राइट ना ओके लेकिन सबसे कम जो population है वो कहां पे वो चिखल दरा में है क्यों क्योंकि यहां पे जादा क्या है आपको hills दिखाई देंगे hills है आपको दिखाई देंगे और रिभीज और यूज तो यहां पे जादा लोग नहीं रहते हैं इसलिए यहां पर जो कलर है हमने यह पार्च नमबर वाला जो कलर है यहां पर हमने यूज किया था सबसे कम डार्क िटिंग अदर्शूड अन्डेशूड नेक्स्ट नाओ in the figure 1.2a and 1.2b the population density maps of Amravati district using color shades and the black and white and patterns are shown and read any one map in detail and answer the following question name the talukas having population density between 301 and 400 persons per square kilometer what is the density of the Amravati taluka and name the talukas having population density less than 300 persons per you know square kilometer yeah no someone said 300-400 per square-90 something is around okay on the talukas having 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 its not coming at again which is actually your homework this is actually your homework what is your गुरोपाथ नक्की करा आइसोपलेद ओके समगनी पध्धत आथा मागीली यत्र मदे आपन कालो समोच्य रेखा पाईले समधाप रेचावगे आपन पाईले रेट नाओ त्या नक्षा मदे कालो समान मुल्य दर्शवन आर्या रेचा आधर तुम्हाले वित्रन दिस्त एक समगनी पध्धत आप माने तो जवा एकाद चलाचे मज़े एकादी जी गोष्टा है एकादी उंची आहे कि वा परजन्य आहे याच्छा वित्रन हे सलग अस्त सलग मन्जेका है समान ओके सलग है एका पूर्ण रेजन में समान आहे उत्तरे पसुन दक्षिन परेंत त्या पर्टिकुलर इतके किलिमेटर परेंते देखा है सलग तेवर पाउस इता पड़तो तेवा तो दाकुन में अपन काये करतो आपन समगनी पध्धत इसा इते वापर करतो तो समगनी पध्धत इसा इता करतो वापर करतो एकूप महत्तची गोष्ट है गटीं तो यूनोंग अब आख बीड़त में क्या होता है इसो प्लाइबले को शो करते है जो इक वाल्यू है आपको जो आपको जो वाल्यू है वो कोई तेंपर अपरो सकता है कोई बारिश हो सकती है या फिर उन्हों kind of climate हो सकता है वो सब कुछ हम वहां पर क्या करते हैं शो करते हैं और वह रीजन जो है उस तरह से आपको दिखाता है इसलिए वह यूजिंग इस कंड़ाफ मैप्स ही है हां पे यहां पे करेंगे हम क्या दिखाएंगे हम क्या लृटा है आ इस तरह को यहां पे एक सब्से दार्क हम अचलपुर में है उसके बाद अंजनगाव शूरुजी में है है ना इस परके लाइन हमने यह पर यूज किये देन उसके बाद बाकी जो तालुकाज है अभी तेसल से अभी कम परफुलाई दियातरद नियॉज आने वरुडाहि आश परके पर्लाई इसमान शूरुजी नो रहां कि विद्गें यह खेंव अंजनगाव सुरुजी नो आचलपुर में तुम्हाल पूलिश्यास्त कि कि गढ़ा वरुड के विदेग अनजनगा शींता अंजनगाव कुलर 음 एक पाप soup 열ize हैं जाդS قой सर्वर फेर्म सभी मैं झाहिए कि डिख्साansa यहां अगर हम पैंड एक यूज करते हैं अगर फॉरप न नीमें अगर फे यूज किया हुआ है ज्यादा लाइव बस दना कब्रै लें उसके बाद बाकि सारे तालुकाज में आपको सेम लाइन दिख रही है और उसके बाद जो सबसे कम डेंसिट वाइन है वह आपको चिखल दरा में दिख रही है तो चिखल दरा में क्या है less density of population kidding all next next अब देखो काफी इंपुटवाली बात है तो अब हमने यहां पर कुछ लाइन से पर क्रियेट किये तो लाइन जो है आपके लिए ड्रॉप कर देता हूं कि आपको समझे कि जो कलर जो हमने यूज किया गया है वह कलर क्या है इस तरीके से यहां यूज दे कलर तो यहां पर अलग कलर है यहां पर अलग कलर है यहां पर अलग है पूर पाइव सिक्स सवन है ना तो आपको यह अलग अलग कलर आपर दिख रहे होंगे तो यहां पर होती है यह हाजो नकशा है हाँ नकशा कशा सा है यहाँ है परजन्य माना सा मंझे का है बबाप पाउस पाउस कुझी जासते पढ़तो है तो पाउस हाँ अम्रावती चा उत्तरभागा मदे चिखल दरच उत्तर तुमाला पाउस जासते पाउस आए मैं थेरा शेय पाउस इते पढ़तो तो आपने कोंता कलारी उचेला गडद पाउस कमी कमी हुँ ताला दक्षी ने कड़े त्याम या भाग में आपन कोंता कलर यूज केला पिकट कलर यूज केला ओके थोड़ा सा कमी गड़ाद है ना है आशा प्रकारे आपन काय करतो समगणी नकाश आपने यूज करतो सब्सक्राइब यूज काय कि गड़ा परर्जन वालाचा पति मधे अंगे थोड़ा सावत इस इस अ इस आप यूज करे दीन है आपने यूज इन रिवरे ऑपिक्तों इस इस ओडाश को यूज करें व्हाद यूज कीया गया है getting all here it is getting dark color यहां पर तो dark color यहां पर इसका मतलब यहां पर क्या यहां पर बाज़ोंति तेरा सो मिलिमेटर की बारिशा पर होती है तो that's why we have used here the dark color यह पूरा रिजन में dark color फिसके बाद धोरा dark color जो है थोड़ा कम-कम हो जाता है और यहां पर आमने यूस किया है क्या less dark पेंट करें यह फिर आम उसे कहेंगे पेंट कला है ना बत समझ रहे हैं अप सभीकों आगे चलते हैं बात करते हैं लक्षद गया कि आता यहां नक्रशन साथी महत्तों से काया है कुप मतरशी indoor-oriented काय है लक्षद कहीं काय है कि दोझ जवल-जवल आसनार्य थिकाणा मैशुदा काय हो ça परङण धिल परुक समान गाती में तुम्हें थिशतो अंक्षयद कैया हाँ समान गतिने हो तो हे गुर्वेत धरलेले आसता त्या मुले आपन त्या पर्टिकुलर रीजन में भागा में आपन एकच कलर आपनासा यूज कलत उम्हाला पहला में तो है ना तो इथे एक शेत्राथी लूपवेबगान सा विचार नहीं केला जात हिधे दिरेक्दिने कलर मैं आपन पहला करत ऊचियाय माइटी कलरो psic आपनास चल मंवाण इसा ओके proto में फिजतन ताहै मंवाल पर्जननेमां पहले आपनासा क्यों आक शे परकार आंपनान और माले परमान तो जितके यूल स्थानुआ नासा शेया काल prisoner माई जातर तुम्हाला खालल टप्र सम्मघरनी नाकाशा त्यार करता ना घटकाजे जास्ती जास्त आणि क्या है कमेत कमी मुल हर द्गून तुम्हाला वर्गांतर मुझे वर्गिकरां कराला लोगतर दक्षिन भागा मात आपनोनु कि तुम्चे दवी चा यत्य मदेस नवी चा यत्य मदेस अ तूकडी ब तूकडी कड़ तूकडी T तूकडी 만पन्रगीhouse जोडू दठी समान मुल्य असलेल थीकाना तुम्हला रेशयुयो डो odeबल शोडव हलागता आशनाही पॉस हलु हलु कमी खोथ आचनक कमी ना होथ वे तुम बगित लगा किवाभा कोकनाची शेजर लगेचे वालवनड्रेका रहस्तांचा नाही आशनाही होथ राइट वे त्या हलु हलु कमी होथ जाता त्यां वोले तर घटकांची ले बदल ती उर एकमेशन दूर अस्तिल तर बदल तुम्हाला सोम्य अस्त लक्षा दिया आता नकाशा मुले का ओंट घटकांचा वितरनाथ तुम्हाला नैसर की कल दिस्तो आंते वह जाड़ा जुरुपा कश्या अस्तिल तापमान कसे बदलात परजन कसे बदलता है तुम्हाँ दिस्तो आता अम्रावधी जिल्ल्या चील तापमानाचा आपन इता परजनाचा नकाशा पाईला ओके आता यह तुम्हाला डिटल मेंदे अब्धास करतें काई प्रशन तुम्हाला उत्तर देची तुम्हाला पूड़ा प्रशन देना र आप जो है एक अच्छी तरीके से आई आइसो प्लेट वाला मैप एक पर क्रियेट कर सकते हो नहीं तो फिर वहां पर जो शेड सेना डिफरेंट कर सके वो चेंज हो जाएंगे बदल जाएंगे तो इसलिए आपको डिफरेंस बता होना चाहिए कि डिफरेंस बिट्रेंस बि दिखरी होगी ओके जिसे लोनावला है महावलेश्वर हैं अंबोली घाडे तो इन तीनों प्लेसे में लगबग सेम काइंड आप बारिश वापे होती है नो तो सब अड्मिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स जो होते हैं जो तालूकास बगरा यहां पे बिलकुल धान में रखन जाते हैं कै बारिश नहीं देखता टेंप्रेचर स्टेड्स नहीं देखता तो इसलिए सच्पकी करते हैं कि स्टाटिकल इसा राटा को हम कहते हैं कि point related data उसे कहते हैं अब values of the variable are written on the map जो values होते हैं मतलब कितनेasend कितनी millimeter का बारिश वायस वहां पर हो रही है कितने का temperature है वह वहां पे map के उपर पूरा लिखा होता है कि उस location में कितनी बारिश है ज्यादा अच्छी तरह किसे आप आपे map creation कर सकते हो है ना हम् so on the basis of this information isoflate map जो है आप prepared कर सकते हो and using the steps below जैसे by considering the कितना highest point है कितना highest and lowest values है of this particular variable मतलब कितनी कम बारिश हो रही है कितनी कम बारिश हो है एक उस class को हम create कर लाते है ओके जैसे अगर बात है अगर आपर हम करेंगे 1300 mm से 1100 mm तो यह हो गया एक category है ना फिर 1100 mm से फिर हमने यह पर क्या 900 mm तो यह होगी दूसरी क्या दूसरी category इस तरीक से हम क्या करते हैं these are the classes or these are the intervals हम हम यह पर create करते हैं okay so in turn lines are drawn drawn for the decided intervals so lines हम draw करते हैं वो दिखाने के लिए है ना कि कि इस तरह से वहाँ पर वो जो data है वो बदल रहा है है ना so following conclusions are drawn on the basis of the map prepared in such a way तो हमें क्या करना है कि जैसे अगर lines ज्यादा closer है to each other then change in the variable जो है वो काफी you know steve मतलब जादा वहाँ पर change हो रहा है अगर वो जो temperature वाली जो चीज है वो जल्दी बदल रही है मतलब उस दोनों region में जो है temperature जल्दी बदल रहा है और फिर बारीज जो है वो काफी जल्दी बदल रही है अने तो lines are away from each other then it is very gentle okay तो जो change वो धीरे धीरे होले होले हो रहा है जैसे हमने अमराथियोले मैप में देखा था जैसे for example यह वाला map यह वाला देखो या पर जो change है वो काफी slow हो रहा है तो मतलब इस पूरे region में आपको 900 mm के नज़िक आपको बारिश मिल रही है मतलब पूरे region में वैसे कि वैसे कोई जाता बदलाव नहीं हो रहा वही चेंज आपको दिखाए नहीं दे रहा है next getting all so we get an idea of the natural trend जो होता है पता चलता है कि भाई बारिश का ट्रेंड किस तरह से हो रहा है temperature का ट्रेंड किस तरह से हो रहा है यह हमें अभी पता चलता है so आपको अम्रवति वोला map क्या करना है ठीक तरीक से रीड करना है उसके questions दिएगे उसके आपको answers है पर देना है किटिंगाल हा गुरोफट कर रहा है विसरेश नहीं बिल्कुल next read the maps given in the figure of 1.4 and answer the questions 1.4 हाथ मोला map देला है कि इस पुर्थ कोलापूर काई भावा कोने कोलापूर जाही थे okay I think मैंनी पला हिया सो जो भी कोलापूर से comment में लिख दो yes we are from कोलापूर okay और जो भी अम्रावती से वो भी निख लिखो चार्ट में कि yes we are from अम्रावती okay काई पोट्ट्या नो काई करू राईले बरवर ना चलो तो अम्रावती विधर्व आनि आपला कोलापूर एकड़ भावा काई कराईलास काई सांगाईलास चलो कोलापूर कोलापूर में देकाई तो कोलापूर में बगितला लक्षाद को महत्वाची गोश्ट आपन इसे लोकसंख्या पाईले okay we are talking about here the लोकसंख्या आपन कहसे अतल बोलते लोकसंख्या या गोश्ट्य बदर इस आपन बोलते आई जास्ते लोकसंख्या टॉक्या तुम्हा या भागत में ऊहलेका पंःणगा नंतर इसे मधिन लिजा पाहिल थि चुछ्टा चिकाल्यभट aleo आ गोगलिटी चंलो ऑगले या हमदिया तोन महला काई दिशता है यह को उस्पान तुम्हाला चील्या प्रकार है जा 개ली गधिं Dick लोगसे भणते ऐटा अजुनकुटा कमी है। लोगसे भाणता अजुनकुटा कमी लक्षात गाया। इतता तिर्कस पत्था मांझे काया। 4 से पक्षा जासता पर स्पर किलमेटर हाता है। आड़ो पत्था मंझे काया वबा 2 से एक ती 4 शे परनता। आणि टिमब टिमब दिले लाइटे काई तो दोंशे पेक्षा कमी लोग ही तरहाथाथ ओके चलो सुहे करो तुम्हाला तबा कश्रम मदे लोगसंगे जायती कमी आए तो आपन उगी राधानगरी मदे तुम्हाला मंग थोड़ीशी कमी लोगसंगे पाहला मेंड़े आए सर्वात कमी आपन बगना रहोत फुटा आए ते राधानगरी जीते राधानगरी धरन्सुदा आए ओके इडिंगाव राधानगरी धला चलो अगे गार्गोटी तालू का तालू का तालू के ला दूसरा नाव का या है करें या हमisenh दूसरे टालूkins आपन बगित लए थीत थ kg आढ़ी सले अजरा है आणि चांदघा या बगा में तुम्हाला लोगसंगे ज태 आज तुम्हाला का लोगे सबगेतया है को कोई में लोग सब्सकी है गंडिंगाव ऐ अशत परवरकार है यह कोल्लापूर्चा असिल तन्ना थोड़ा साय बदल अन्दास असिल तत कई आउगर नहीं है अशा प्रकार है अशा प्रकार है। तो this is you know you can understand here कि किस तरह से हमने यहां पे जो है हमने यहां पे density of population पे बताई हैं okay and this is a map of isopleth right now okay isopleth है ना है ना को रोपलेत है okay चलो तो यह आपको कोलापूर के वेस्टर्ण पार्ट में कि तो यह जो पार्ट है तो आपको इस वाले रिजन में आपको कहा दिखती है okay you know the population आपको पार्ट है है तो यह भी आपको homework रहेगा okay now look at here these are some of the questions have been given to you all of you like in which direction is the density of population decreasing okay so obviously western part में दिन्यावाज तालुका जहापे काफी जाते हैं इन्हों density कम है 200 से भी कम है उसका नाम लिखो नेम तो तालुकास having population density between 200 to 400 यह भी आपको लिखना है तो नेम तो तालुकास with population density more than 400 यह भी आपको आपको लिखना पड़ेगा इतनी सब्सक्राइब चीज़े हैं वह आपको आपको मिलती है so now we'll talk about here the भावा नो कोला पुर्मदे कासा पाउस पड़ाई ले okay now तो आपको ज्यादा dark जो रिजन तो दिख रहा है ज्यादा difference मिलनी रहा है लेकिन हाँ अगर आपए देखते हैं तो यहाँ पे आपको 2400 आपको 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 आपक तो यहां दक्षिने परियांत यहां पूरण भागा मदे तुम्हाला एकाँच प्रकारच परजन्य भागाले भेटत तुम्हाला एकाँच प्रकारच परजन्य भागाले भेटत तुम्हाला एकाँच प्रकारच परजन्य भागाले भेटत तुम्हाला एकाँच प्रकारच प बाग में तुम्हाला साशी मिलिटर भागे ले बढ़ते हो गडिंग हां तो आशा पर के जी किती भाग पढ़ले लेत चार भाग पढ़लेत एक किती चोविश्य आठराश्य बाराश्य आणि सहाश्य लुकाइड यह इस फिकर आपको क्या दिख रहा है कि यह वाला जो रिजन आपको यहाप दिख रहा होगा यहां पर आपको मिलती है सबस्दा बारिश वो कितनी है वो है 2400 ऑके 2400 मिलिमेटर जो बारिश आप पर मिलती है वो हम अगर नौत से हम साउथ की तरफ जाएंगे तो आपको वह पर सेम ही प्रकर्च मिलेगे यह नौत से अगर हम साउथ की तरफ यह जहां तक आएंगे तो आपको इस रिजन में सेम प्रकर्च का दिखेगी बारिश आपी दिखेगी अगर हम थोड़ा यहाँ पर जाएंगे विस्टन साइड में तो यह वाला रिजन में आप पूरा एक ही हमने यहाँ पे वेरियबल लिया है जो की रेन है और पूरे रीजन को वहाँ पे क्या कर रहा है टेकोर कर रहा है है ना है रहा है है जो क्याँ धायाँ जुरियाया अथ हलने लियाया टया पर जंके नहीं%, एक हरगा पाएं और और सुर्ण परियोगों को व्यचयत को प्रतर। जिले ते आपर जमाईत को बढ़ा पाई है, जो विश है कोंती पदददवापर लिली आ है? हा तुमचा है and which class shows how rainfall category distinct ये भी हमने देखा है राइट ना, लेकिन सबसी इंपरण वाला कोशन है कि कौन सी मेथड हमने यापर यूस की है so this is your homework तो हमने इसमें कौनती मेथड यूस की है मुझे ही आपर दूपर देगा और वो भी अगर मुझे आप बता कॉमेंट में then it will going to be easy for all of us है ना, चलो so you know, now you know तुम्हाला इसे त्यार कराईशा है कि आता अपन टिम्ब पधिती नकशा त्यार करुए है खली तसाथी आकृती कृती कराईशे मंजे का है, आकृती 1.6 यामाद आपर आपर ला काय कराईशे नंदुरुबाज जिले नकशा तुम्हाला काजी परग भागाईशा है तो वे गड़ा कागदा वरते और ट्रेसिंग पेपर वरते तालुकानी तुम्हाला सीमान सित करते है तुम्हाला भागाईशा है आता नकशा तुम्हाला काय है का एक हजर कर रहा है सा क्या एक लाग कर रहा है तुम चावरती ओके आता है थोड़ा सा अंदर जाला पाज ओके मंजे एका उप पर वहां थे किती टीम बदे ची तुमाल ठर होता है लोगे आट यह नाओ वीविल उन्हों प्रिपेर हिया यूजिंग डॉट मेंटड वीविल प्रिपेर है था मैप अफ नंदुर बार हिया तो सी था मैप नंदुर बार इन तक यहन फिगर 1.6 सामा पर देखें केरफूली आपको और एक मैप अपर ड्रा करना है नंदुर बार का ही वहां पर आपको इन्हों तालूकाज वहां पर ड्रा करने है district boundaries आपको draw करनी है I now see the population table तो population table देखने के बाद आपको कितने digits वहां पर चाहिए कितने इन्हों मतलब इन्हों एक value क्या रहेगी एक dot की वह आपको decide करनी है तो जो data आपको दिया गया है decide the value okay decide the value कि एक dot की value को है कि 10,000 लोग होगे एक dot में या फिर 1,000,000 रखोगे या फिर 15,000 रखोगे यह depends on you okay now for example one dot is equal to 1000 people so that you can decide कि how many dots you need to be given to each sub administrative unit मतलब आप हर एक तालूका में कितने dot use करोगे यह decide करेगा यह depend करेगा क्या data वह आपको दिया गया है ओके चलो यह पूरी दर से क्या है आपका map है किसका नंदुरबार का तो नंदुरबार में यहापे कापे दार यहापे दिये गये है तैसिल तो चलो हम यहापे क्या करते है जरा यहापे तैसिल जो है यहापे draw करते है तो शायद आपको थोड़ा से यहापे अंदाजा आ जाएगा ओ हेना और एक तैसल यह फे ड्रा करता हूं थोड़ा सा क्याशातर अ कि आये लिता हूं हसा है है कि है हो ने अरश द्रॉसियों अरशार नमर्मक्तर शूर्मिने यह फेसलं में इस बाइख यह पूलगर तीसर थेसल हो गया, पूरत वाला थेसल कौन सा है, यह वाला थेसल अफे पन गया, इस तरह से, यह थेसल, यह थेसल, देन हापन तालुक इता सुम बनो लाएक, जो अलएड दनी ते दिलेला है, आशा प्रकार है, वी एक्रियेटिड हिया, तुम्हें आजुन थोड़ा हाँ, सो हेर इस दा वन, टू, थी, फोर, फाई, शिक्स, हाँ, एक, दो, तीन, चार, पाज, स्थाह, राट, की तालुकेट, साह तालुकेट, राइट ना, अकै, ताह आता है चाह में दुम्हें आजाएगार है, प्रत्यक तालुकेट जिजिएल, तो यहां पेना और एक इमड़ा माद तो यह वाला मैंने अल्ड़ी मापे पर ड्रॉप किया लेकिन स्टिल इफ वांट तो एक बार ड्रॉप कर लेता हूं कुछ ऊव्ष्व है नहीं है एंग्लिश मेडियम के लीए है तो आपको जिले मैप दिया गया है उस से एक किया करने TWO boundary पहचान नहीं कि कहां पर boundary है क्योंकि यहां पर आलेडी चीज़े दी गई है कहां कहां पर district वाली boundary है कहां कहां पर तैसिल की boundary है तो इस तरह से आप क्या करो boundary जो है आप पर draw करें कोशिश आप करो अपने textbook में अपने notebook में sorry इस तरह से and then it will going to be easier for all to draw this kind of maps as well okay इस तरह से आप क्या कर सकते है use कर सकते है यह नर्मुदा river है यहां पर और उपर फिर आपका Gujarat MP और यहां पर Gujarat आ जाएगा तो 1,2,3,4,5,6 आपको यहां पर बन गया आपके desert है यह बला इस तरह से getting यह बला तो इस तरह से यहां पर धान जरा रख लेना क्योंकि जादा मुश्किल है नहीं है and then here okay getting clear सभी को yeah उसके बाद न यहां पर दियागा you know kind of population तो total six यहां पर क्या है आपके तालूकास है तो इस तालूका के हिसाब से शायद मुझे लग रहा है कि आप फिर यहां पर क्या उसकरोगे 10,000 वाला एक dot आप है आप ही उसका सकते हो तो 10,000 वाला dot मतलब अगर सबसे जादा population आपको कहा दिख रही है सबसे जादा population आपको दिख रही है शाहादा में वह कितनी है आपको दिख रही है 3,46,000 मतलब around 34 dots तो 34 आपको small small dot आपको यूज करने पड़ेंगे लेकिन अगर आपने 1,000,000 वाला 3 वाला पे डाल दिया फिर 1,000,000 वाले 3 तो काफी मुझकल हो जाँगे है ना तो इस तरह से आप यूज कर सकते हो है ना different kind of things तो काफी easy है रहे का आप सभी के लिये great, so you know timbe समान आकरत काडने करता तुम्हीं बाल पनाची refill गया अनि अगरा पथा बजु आपकश्वाई थी काई करता काश्वान बंदा गरा अनि, अथा stamp paper, stamp pad, और यूज का चाहिए नाकर्षा में आवशक ता ठीका नी टिम्बे टिम्बे काड़ा हुआ क्या बात है तो इसे ठासी तुम्हाला का आगरते उंटवाएच अने अग्या अग्या आपकूरती वण पॉइंट सामधिल प्राकूरती ग्राशनलक्षाद गहीचिए अबर डंग्रा ठीका तो यह वाला धन में रेखे चलना कि डॉट्स कहा पे देने कहा पे नहीं देने कि साथपुड़ा परवता चीदे तुम्हाल जासते लोग संग्या नाही भेटनार रहा विद्धे जरा कमी का यूज करा की लोग संगे कमी यूज करा गेडिंग नेक्स वन कर लोग संगे कर नाहीं नाहीं करते नाहीं है काहां पे water resources है काहां पे roads है काहां पे rails है काहां पे तालुकाज है तो यह आप थोड़ा दिमाग में रखे फिर वहां पर जो dots आपको create करने हैं है ना चलो यह बन गया अब एक important आपके आपके बात करते हैं जो काफी important next year आपको इसका पूरा चप्टर भी है 10th में तो यह आए भागुलिक शेत्रवेट आता भागुलिक शेत्रवेट आता भागुलिक शेत्रवेट मुझे नेमका काहा है इसता तो लक्षाद ख्या खुब important गोष्ट है आणि विलनों ट्राइट अंडरस्टाइड है कि एक महत्वची अभ्यास पध्धती है शेत्रवेट काह यह प्रत्यक्ष तुम्ही काहा है यह संकल पनांचा कि वा घटकांचा तुम्ही प्रत्यक्ष आनुभाव गेता काहा है अनुभाव गेता ओके आणि मानवानी परियावरान यहांचे तो संबंधस हो आए मानव कशाप्रका निसरकाचा वाप्रकुरून जगतो है यह पन त पहते नहीं भखते यहता है, आथा क्षेत्र भेटी पूरो आयरी भुन जेक है? एका द्या क्षेत्रा भेट दैना साथी, तुम्ही जाता камए क्या है ट्रिफते ठीकान महीं पाई त्मकर वहांला क्या ठीकान ao ll Saloga का ठीकान जे ऑपा सा हेत्तु काया है तोछेतर भीट में आपन डेम का कोण गटकांचे निरीख्षन कराया के राहेंजिए हेपन तुम्हा थरुण घ्रुण करेंचे गेले वर थी गटबाट नायवाईजिए ों, प्रीवटे सकते हृत विएफित्यक्रड्यजे नUnis प्रदिशंध्ये की न जी विएत्यरी अटाथ il consent अग्याच एक습니다 और में लुटी इसलिहна oldest video भीटान्यानी सरम्मध्यी छूपी सब्सक्रातो बेक different kinds of places are there in the world but let's try to understand here if you are studying that particular place in terms of you know geographical concept joe hootay jyase mountain hai rivers hai valleys hai kind of soil ke different types hootay hai then waterfall vagar hai lakes hai you know there are different kind of geographical features hai those features ka aap kya karrayo joe elements hai agar usse aap dekhna chate hai usse feel karna chate hai to us ki padhai karna chate hoon to woh aap field visit se kaasakte hoon hai na to field visit yee kaafi extremely important tool hai understand karne ke liye or you know kind of correlation batanye ke liye ki human and joe nature ke joe elements hai woha rheitay kaise hai okay so agar aapko voha pe kya karne yee relationship bahta ta hai human and you know environment so now ab jana hai toh bhai preparation kaise karna hai aapko pehle toh pata nao chae koonse place ko aap visit karreho ho then uske uska purpose kya aise hi jarae ho ghumne ke liye jarae ho darshan ke liye jarae ho yaa phir you know vahaa ki soil dekhne ke liye jarae ho yaa phir for fort dekhne ke liye jarae ho yaa phir historical places pe you know kind of history janne ke liye jarae ho yaa phir you know sugar cane ke factory me aap sugar kaise banty ho dekhne ke liye jarae ho different kind of reasons hai hai na hmm toh elements jinn ke liye aap voha peh ja raha ho pahle aapko voh decide karna padheega okay the elements which will be observed kya voha peh ja ke aap dekhne waale ho okay then aapko location pata ho na chae location map then uske baad route map bhi aapko pata ho na chae kis route se aap jao ge okay gao se jao ge yaa phir toh baut bade highway se jao ge yaa phir gao ki chotra se jao ge yaa phir gao ki chotra se jao ge yip aap pata ho na chae ye distance kitna hai koonse mode of transport use karna wale railway karo ge bus use karo ge then public transport use karo ge yaa phir khud ki bus use karo ge khud ki bus use karo ge kud ki gaadi use karo ge ye depend karo right now okay then duration of the phase kitna rahe ga ek din rahe ga kuch ghante rahe ga yaa phir 2-3 din rahe ga it depends on that right jitne door woh place so karo aapne shaad different places visit kia bhi ho ga right now aapka bhi beach pe bhi gaya hoonge aapne kabhi port ko visit kia hooga and there are different kind of things that you have already done so woh thoda sa di maag me likhon and next year chapter aapko alag se hain matlab alag se nahin alag se matlab kind of the first chapter of geography next year 10th ye aapka pehla chapter geografi ka okay next year mein okay so this is this is really important thing so java tumhi shetra patala bhi dheta tyawali tumsi ka hai toh prakurti buru pe nadi kenar hai aapne pahil right na kai kai garaza hai aani java tumhi bhi dheta tyawali tumcha kada ka asna ho shak hai nondwa hi namuna prashna wali pen pencil moz patti tape hoka aintra namuna gola karan saari te pishvi ya saknaya goshti jayatna kup mahatwa cha hai karaan tumhi dheta tika nala bhejda na tumhi dheta maaiti karela chalala taa kshetra cha bhoguli kreta tumhi abhaz karela chalala taa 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 tumhi chaknaya goshti paai jayat rekingla taa taa tumhi kaya goshti gyoong jana raha haat na kadi hoka aintra asel kiwa prathomachar peeti wakir asel kadi kaya zahalat shukon to tia saati tumhi prathomachar dene saati tumhi chotishi peeti asna ho shakai kaamera durbin na kashat saka ya goshti tumhi gyoong zana raha haat ok so we understood ye ki kaunse geographic elements ki padhaai karne ke liye moha pe jate hai lekin woh jahum jate hai toh aapko na kaafi jayat me leke bhi chalna hai ki pahle toh aapko notebook carry karne hai uske baad kuch questions aap agar moha pe jake puchnay wale ho kisiko jiasse agar sugar factory me ga toh sugar factory me kuch aap question puchnay wale ho to you know aapko question bhi woha pe tiyar karne pehle leke jane nge toh ke baad pencil hai pen hai scale hai tape hai compass hai bag hai for you know collecting the samples of the particular soil ho ya phir sugar ka ho ya phir different plants ho toh aap hi usse leke jasakte ho maps bhi important hai and camera ya photo wai photo me nikaal na hai selfie nikaal na hai right na so these are really important things that we need to understand here legin you know agar aap java tumhi shetra bhi tle zaal tha hai tumhala kaay kalji gai chye lakshat gya ki surakshita paana khu mohatwa chye karanthi zho tumhi ekte zaal ekte zao naka shakke toh ok dhurgam thikani anolkha thikani tumhi ekte zao naka lokaanthi samparga saath tha sthanik lokaanthi trekking la gela hai waara kiwa kai thikani tumhi jari gad chada saathi gira jela hatta lokaanthi samparga saathha aani pariyavarana cha konte nuksaan titla hoona rana hii goshta lakshat ghena kup mahatwa chya hai hai tumhi lakshat ghena so jab bhi haam kisi philwiz ke lihe jahathe toh kuchh cheeze aapko dhahan me rakhni hai ok the taken precautions kya precautions aapko karna hai ki aapko khud ki jo safety hai you should obey the instructions given by the teachers and you should not go to unknown remote places alone unknown places pe aapko akele jana nahi hai aapko teachers ki aapke jo nazdi ki loge unki mahat leni hai and jab philwiz naap karo ke try to understand ki local circumstances haapke kya hai by conversing with the local people unke saath baate karo kya wapke cheeze hoote ki sara se ghakti hai and you should also ensure that you do not harm the environment in any way during your field visit aap wapke us environment ko harm nahi karo ge and you should always keep a first at a box aap aap aapne saath rakho ge e marni situation mein toh ye jo sari jo cheeze aapko dhahan me rakhni jabhi aap field visit haapke karne ke lihe aappe jathe ho right na ok and aapko haapke gaga na thoda sa report bhi likhna jabhi aap aapke field visit karke toh aapko tumhala kaay lahi chee ki obha tumhi ta kashathe geela ho taat konthia tumhi sthana saati geela ho ta konthia marga na tumhi geela ho taat ithla konthia prakurti ghadak tumhi pahe le hathla hao maan kasha prakare ho ta log sanghi te jaastik kamhi ho tae tye pan tumhala mahit pae chee parayabaran samashe kai tumhi haana uleka jatana kai ghaan ase el keeva kai jungle tohda se aashe kai tumhi haana uleka ba dao jana uleka tiyah adhah tumhi ka upaya suçwaal ka tye pan iha ahoghala mahi tumhi ha lehich chee kama hala bhoomi upojo na ase el bhoomi sa upyo kasha prakare kele kelela hai shethi kasha prakare kele jate ok aani chabuti nishkarso tumhi hata tumhi hata tumhi hata tumhi hata kai zana ule kai tumhi cha abbaso nishkarso hai he pan tumhi hata lahi cha hai ok now field report should be you know written on the basis of information obtained after the visit is complete and aapko karne ki kuch following points aapko likhne ki e report mein ki introduction likhna hai ki kya apne kis liye kiya tha kya kiya tha us location map ko likhna hai kis route se ap gae thai waakki fiziografi kya hai woh bhi hapko likhni hai then climate waakka kaisa tha population waakki kaisi thi then environmental problems waakka kya hai uske liye kuch measures agar aapko liathe woh bhaapko liathe land utilization kis tari se waakko liathe hua hai and conclusion kis tari se yeh saare yo cheeze hai aapko likhni padegi ok so today we have understood you know different kinds of maps apan ka hai bagitla apan aaj nakashe pahile hai vitarna cha nakashe ok so first we have seen here dot method manja ka hai timba paddhat then second apan pahile hai the isoplet kshetra ghani ok third we have seen here koroplet manja ka hai samaghani then fourth apan pahile hai te ka hai build visit manja ka hai right so we have seen all these topics today apan hai saare gohshita pahile hai so I think saare na kala hai astil tumje zar kai doubt pagher astil zara sar hai kala nahi te kala nahi hai tar nakki te je doubts hai tumhi comment section humade liha aani homebook mi tumha aladi deile rahe please you know complete your homework ok please you know complete your homework ok aani comment section mazi saangha ok comment section mazi saangha maala nakki tumcha kropad dalai varthi so this is from my side tumhaala aachha vitar naache nakashe hajo dhada hai toh kala asil so we are going to complete your whole syllabus of the ninth standard maharashtra board here so we are going to meet you we will meet in the next session of sst in the next week thursday so till then please take care of yourself tata bye bye take care good night jay maharashtra jay maharashtra dhanywaad okay thomas si झाल झाल